हेलो फ्रेंट्स तुष्वागत है आप सभी का हमारे इस वीडियो में तो आज हम लोग बात करने वाले हैं सैंसंग के ए 54 5G के बारे में फ्रेंट्स ये फोन तीन कलर में आपको देखने को मिल जाता है उसके साथ ही ये दो इस्टोरिज वेरियंट में आता है यहां पर राइम टाइक की बात करें तो यहां पर अच्छी बैटरी बैकप देखने को मिल जाएगी और यहां पर हाट्पोर आप गेमिंग नहीं कर सकते लेकिन गेमिंग होगा ठीक ठाक गेमिंग होगा आप मेडियम सेटिंग पर अच्छा खाजा गेमिंग कर सकते हो प्रेंट्स यहां पर हम लोग कैमरा की बात करें तो आपको पीछे ट्रीपल कैमरा का सेटप देखने को मिल जाता है जो जो मेंट कैमरा है भो 50能 मेगापिक्सल का है विद ओ ऑईएस और जो दूसरा कैमरा है वो 12 पिक्सल का है और जो तीसरा कैमरा है वो 5 मेगा पिक्सल का है मैक्रो सॉट के लिए और फ्रेंड जो ये 50 मेगा पिक्सल का है इसमें आपको OIS का सपोर्ट देखने को मिल जाता है तो आप रन वागेरा करोगे तो आपका वीडियो ज्यादा सेक नहीं होगा और फ्रेंड ये एफोन रियर कै प्लस एमोलेट डिस्प्लेइ देखने को मिल जाता है जो की 120 हर्ट फास रिप्रेंड को सपोर्ट करता है यहाँ पर हम लोग बैटरी के बात करें तो बैटरी आपको देखने को मिल जाती है 5000 इमेच की और ये फोन 25 वाट के चारजर को सपोर्ट करता है जो की डिबा में व्रेंड आप अगर के अर commence आगे और पीछे जो जो अच्छै से से औ Baby रहता है और देखने को मिल जाएक है और wearing aड और आपको व्रेंश दोनुख कर देखने को मिल जाता है और्येंस में लोग की बात करें तो यहाँ पर आपकोनेक्टिवीन नेक्या हो जाएगा क्योंकि यहां पर इंडिया मैने वाले सभी इसमें सपोर्टेट है और फ्रेंट्स यहां पर वाइफाई 6 के साथ आता है और यह फोन प्रॉफॉमेंस वाला फोन नहीं है फ्रेंट्स यह फोन मुल्टिमीडिया एक्सपीरियेंस अच्छा देने वाला फोन है और इसमें आपको डूल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलता है जो कि आपको सांड क्वालिटी को एक बेटर इस्पीरियेंस देगा और फ्रेंट्स यहां पर हम लोग Bluetooth की बात करें तो 5.2 का Bluetooth देखने को मिल जाता है जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है फ्रेंट्स यहां पर ह आपको देखने को मिल जाएगा और उसके साथ ही आपको पांच साल का सीकिरूटी अपडेट भी देखने को मिलेगा और फ्रेंट्स यह फोन बहुत ही तगड़ा है मतलब मीडियम मीड रेंज में और यहां पर आपको इन डिस्प्ले फिंगर प्रिंट देखने को मिल जाए